Hello students, I welcome you all to the online class of CATJEE. Today we are studying electrochemistry and this is lecture number 3. बच्चों लास्ट क्लास में अगर आपको याद हो तो हम लोग बात कर रहे थे एक दिए हुए इलेक्ट्रोकेमिकल सेल को कैसे रिप्रेजेंट करना है लैंग्वेज के फॉर्म में, या फिर अगर लैंग्वेज के फॉर्म में एक सेल रिप्रेजेंट किया हुआ हो तो वहाँ से सेल में जो होने वाले रिएक्शंस हैं, एनोड पर होने वाले रिएक्शंस, कैथोड पर होने वाले रिएक्शंस और टोटल जो नेट रिएक्शंस हैं, वहाँ से रिएक्शंस तक कैसे हम लोग पहुँचेंगे। ठीक है, चलो तो आज फिर हम लोग उसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। एक क्वेश्चन लिखोगे सब लोग, write the reactions involved, write the reactions involved at anode and cathode, anode and cathode and also net reaction, net cell reaction, या फिर सिर्फ नेट सेल रिएक्शन को सिर्फ सेल रिएक्शन बोल सकते हैं या फिर फुल सेल रिएक्शन बोल सकते हैं, नेट सेल रिएक्शन। ठीक है, for the following cell. Also calculate, also calculate NF, N factor of the cell. Cell का N factor तुम्हें, जिसको हम लोग X factor भी बोलते हैं, वो कैलकुलेट करना है। और सेल रिप्रेजेंट किया हुआ है Zn solid, Zn plus two aqueous, concentration mentioned नहीं है, Fe plus three aqueous, Fe plus two aqueous, platinum solid. थोड़ा सा ये एग्जांपल आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा, आपको होना नहीं है। आपको जो आपने बेसिक फंडामेंटल बात पढ़ा है उसको यूज करके इसको सॉल्व करने का कोशिश कीजिए एक बार।
लिखो, एक स्टेप आगे बढ़ोगे तो दूसरे स्टेप का तुम्हें रास्ता मिल जाएगा, ठीक है। चलो step one, reaction at anode solve कर रहे हैं हम लोग। एनोड पर क्या रिएक्शन हो रहा है? एनोड पर होता है ऑक्सीडेशन, याद रखोगे, N ox cat red, anode पे ऑक्सीडेशन, कैथोड पर रिडक्शन। इतना तुम याद रख लिए तो सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। Electrochemistry में देखो बच्चों, सिर्फ एक अगर कोई इंपॉर्टेंट बात पढ़ना है, सिर्फ एक, तो वो है सेल देख करके रिएक्शन लिखना। रिएक्शन से सेल नहीं लिखना होता है आपको, रिएक्शन दे करके सेल लिखने का क्वेश्चन बोर्ड में आता है, जेईई मेंस नीट में भी नहीं आता है। लेकिन JEE mains NEET JEE advanced हर जगह अगर सबसे इंपॉर्टेंट कोई टॉपिक है तो वो यही है कि एक सेल रिप्रेजेंट किया रहेगा, वहां से आपको रिएक्शन लिखना होगा। आपको रिएक्शन लिखने के लिए नहीं पूछा जाएगा, मतलब आपको जो भी पूछा जाएगा उसके लिए रिएक्शन लिखना सबसे पहला स्टेप होगा। और अगर आप रिएक्शन लिख लिए तो सब सॉल्व हो जाएगा, बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो Electrochemistry का एक महामृत्युंजय मंत्र है क्या, कि सेल को देख करके आपको रिएक्शंस लिख लेना है। चलो देखो, एनोड पर कौन सा रिएक्शन होता है? तो एनोड पर जो रिएक्शन है वो है ऑक्सीडेशन। देखो दिख रहा होगा तुम्हें, Zn solid जो है वो ऑक्सीडाइज कर जा रहा है, Zn plus two बन जा रहा है एक्वस फॉर्म में और प्लस टू इलेक्ट्रॉन। कोई दिक्कत बच्चों? तो ये है एनोड का रिएक्शन। एनोड का बताओ एन फैक्टर कितना है? एनोड का एन फैक्टर टू है, ठीक है, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है। कैथोड का रिएक्शन देखा जाए एक बार जल्दी से। कैथोड पर कौन सा रिएक्शन है यार? कैथोड पर होता क्या है? रिडक्शन होता है। तो कौन रिड्यूस हो रहा है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है? क्या ये दोनों रिड्यूस होकर के प्लेटिनम में कन्वर्ट हो रहे हैं? नहीं, Fe3 plus convert होकर Fe plus two में जा रहा है। Fe3 plus, Fe3 plus aqueous plus electron, एक इलेक्ट्रॉन इसमें ऐड हो जा रहा है और किसमें कन्वर्ट होकर जा रहा है ये? Fe2 plus aqueous. देखो बच्चों, यही तो रिएक्शन है। अच्छा, एक बात कंफ्यूजन हो रहा है मुझे कि Zn से अगर Zn plus two बनता है तो इस दोनों के बीच में ये डालते हैं, एक डंडा डालते हैं वर्टिकल। Fe3 plus से अगर Fe2 plus convert हो रहा है तो बीच में डंडा क्यों नहीं डाला हमने? क्वेश्चन गलती तो नहीं था, सोचो एक बार। तब तक हम पानी पी लें। तो ना तो क्वेश्चन गलती है ना तो आप गलत सोच रहे हैं, आप सही सोच रहे होंगे ऐसा हम उम्मीद करते हैं। तो यहां हमने वर्टिकल बार इसलिए नहीं लगाया है बच्चों क्योंकि ये दोनों फेज सेम है। इसके बाद कॉमा देकर के ये लिख दिए तो हमें समझ में आ गया, क्लैरिटी मिल गया कि भाई इसका रिडक्शन होकर के ये बनेगा, कैथोड पे रिडक्शन होता है, एफ ई थ्री प्लस का रिडक्शन हो गया, एफ ई टू प्लस बनेगा। लेकिन दोनों चूंकि सेम फेज में है इसीलिए हम वर्टिकल लाइन नहीं लगा सकते हैं। वर्टिकल लाइन को बोलते हैं फेज सेपरेटर। इसके दो साइड अलग-अलग फेज वाले होते हैं। अरे तो फिर प्लेटिनम क्या कर रहा है यहां पर? तो देखो सिंपल बात है, प्लेटिनम क्या कर रहा है यहां पर? तो देखो किसी इलेक्ट्रोड के अंदर अगर मान लो, जैसे देखो यहां पर क्या होगा, जिंक का एक रॉड होगा तुम्हारा और वो जिंक solution के अंदर डूबा हुआ होगा। तो रॉड और solution के अंदर जो स्पीसीज होता है ये दोनों रिएक्शन में इन्वॉल्व होते हैं और उसके चलते रॉड पर चार्ज डेवलप हो जाता है और फिर रॉड को बाहर किसी वायर से कनेक्ट करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है। जैसे ये वाला बैटरी देखो, ये बैटरी तुम्हारे सामने है, देख पा रहे हो? हालांकि बैटरी को हमने अभी सही से नहीं पकड़ा, बैटरी फंक्शनल केस में ऐसे वर्क करता है, ऐसे रहता है, ठीक है ना। लेकिन हम सामने तुम्हें दिखाने के लिए देखो ये एक रॉड है, ये एक रॉड है। तो मान लो यहां से एक पार्टीशन है अंदर में, मान लो हो सकता है वो पार्टीशन ऐसा भी हो, किसी भी तरीके से हो सकता है, पर ये दोनों जो है अलग-अलग कंपार्टमेंट है, ये है एनोड, ये है कैथोड, ठीक है। तो क्या है, ये जो रॉड निकला हुआ है ये रॉड पर चार्ज डेवलप होता है, याद आ रहा है हमने बताया था एनोड पर नेगेटिव चार्ज और कैथोड पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप होता है, और फिर एनोड से इलेक्ट्रॉन चलता है कैथोड की तरफ। कोई बात बच्चों, कोई कोई कंफ्यूजन बच्चों नहीं ना? लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब तुम्हारा जो स्पीसीज रिएक्ट कर रहा है और जिसमें कन्वर्ट हो रहा है, रिएक्ट करने वाले अगर दोनों स्पीसीज एक्वस solution के अंदर ही हैं, रिएक्ट करने वाले अगर दोनों स्पीसीज एक्वस solution के अंदर ही हैं, यहां पर दो स्पीसीज है जिंक सॉलिड और zinc aqueous, zinc plus two aqueous, तो यहां पर एक चीज रॉड, रॉड जो है वो बाहर आ जाता है, वो solution के अंदर भी है और बाहर भी आ जाता है, जिसमें आप वायर कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन जब दो चीज solution के अंदर हो जाए तो फिर वायर कनेक्ट करोगे कैसे? तो फिर क्या करते हैं, उस solution से में एक रॉड डालते हैं, जो रॉड खुद रिएक्शन ना करे। ये रॉड खुद रिएक्शन नहीं करता है। प्लेटिनम कैसा है, इसको बोलते हैं इनर्ट इलेक्ट्रोड। क्या बोलते हैं? Inert electrode. Inert क्यों? क्योंकि ये खुद रिएक्शन नहीं करता है। इसका बस एक ही काम है कि solution के अंदर से बाहर आ जाएगा, जिससे आप वायर कनेक्ट कर सकते हो। एनोड और कैथोड को वायर के माध्यम से कनेक्ट करोगे ना, तो वही काम बस ये तुम्हें हेल्प करता है उसी काम को करने में। तो ये देखो ऐसा लिख दिया। अब इसमें इसको रिएक्शन में कहीं भी दिखाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि रिएक्शन में इसका कोई रोल नहीं है। अब देखो क्या करना है तुम्हें, यहां से फुल सेल रिएक्शन लिखना है।
तो हमने बताया था जब भी तुम फुल सेल रिएक्शन लिखोगे तो एनोड कैथोड के रिएक्शन को इस तरीके से एडजस्ट करोगे कि इलेक्ट्रॉन कट जाए। क्या करोगे, टू से मल्टीप्लाई कर दो इस रिएक्शन को, तो इस रिएक्शन का भी एन फैक्टर हो गया टू, और फिर इलेक्ट्रॉन जब जोड़ोगे तो दोनों इलेक्ट्रॉन कट जाएगा दोनों साइड से। क्या बचेगा देखो, यहां पर बच गया Z N solid plus two F E plus three से बन गया एक्वस है ये, से बन गया Z N plus two aqueous plus two F E plus two aqueous. ये है बच्चों तुम्हारा नेट सेल रिएक्शन। और नेट सेल रिएक्शन का एन फैक्टर कितना होगा, पूछा तो तुम्हें सिर्फ यही गया था, नेट सेल रिएक्शन का एन फैक्टर। तो दो तरीका है देखो, जब तुम इंडिविजुअल सेल रिएक्शन को जोड़ते हो तो जितना इलेक्ट्रॉन कटता है वही होता है नेट सेल रिएक्शन का एन फैक्टर। तुम बोलोगे क्या एन फैक्टर चेंज भी कर सकते हैं हम अपने मन से? हाँ कर सकते हो चेंज, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कोई चाहता तो इस रिएक्शन को हाफ से मल्टीप्लाई कर देता, जैसे हमने इस रिएक्शन को टू से मल्टीप्लाई किया ताकि इलेक्ट्रॉन बराबर हो जाए। कोई इस रिएक्शन को टू से मल्टीप्लाई करने की बजाय, इसको टू से मल्टीप्लाई करने की बजाय इसको हाफ से मल्टीप्लाई कर देता तो भी इलेक्ट्रॉन वन यहां पे हो जाता, यहां पे भी वन रहता, कैंसिल हो जाता, तो एन फैक्टर हर जगह वन आ जाता बच्चों। तो ये तुम्हारा नेट रिएक्शन है। तो इस तरीके से बच्चों हम लोग रिएक्शन से इलेक्ट्रोड तक और सेल तक पहुंचते हैं और सेल रिप्रेजेंटेशन से रिएक्शन तक पहुंचते हैं। ठीक है, चलो बच्चों अब हम लोग बात करने वाले हैं, जैसे अगर हमने कोई एक सेल बनाया है, मान लो एक बैटरी बनाया जिसमें एक एनोड है और एक कैथोड है, ये एनोड है और इसके बगल में एक कैथोड है और इस दोनों के बीच में सॉल्ट ब्रिज का कनेक्शन है। ये सॉल्ट ब्रिज का कनेक्शन है दोनों के बीच में, तुम लोग भी मेरे साथ बनाओगे, ठीक है। तो यहां पर ये एनोड है जिसके ऊपर negatively charge, negative charge develop हो जाएगा और ये कैथोड है जिस पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा। हमारे लिए डैनियल सेल को समझना बहुत आसान है। डैनियल सेल याद आ रहा है आपको?
डैनियल सेल को समझना आसान है, तो इसलिए हम लोग डैनियल सेल की मदद से ही समझेंगे एक बैटरी का जो कंस्ट्रक्शन है, बैटरी यानी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का जो कंस्ट्रक्शन है। तो यहाँ से फिर क्या करते हैं हम लोग, एक वायर के माध्यम से बल्ब को कनेक्ट कर देते हैं और फिर देखते हैं बल्ब थोड़ी देर के बाद जलना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, ये बल्ब जल रहा है, देखो बच्चों, ये जो बैटरी है ना, देखो ये एक बैटरी है। तो ये तुम्हारा एक एनोड हो गया, एक कैथोड हो गया। अब तुम कलर पे मत जाना कौन सा कलर, ये मान लो कुछ भी कलर तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है, हम किसी को भी मान लेते हैं, अभी एक को एनोड मान लेते हैं, एक को कैथोड मान लेते हैं। चलो ये देखो तुम्हारा एनोड और कैथोड है, तो तुम्हें दिखाई क्या देता है, दिखाई तुम्हें सिर्फ ये वाला पोर्शन देता है, ये रॉड दिखाई देता है। और यहाँ से तुम जैसे एक बल्ब खरीदे तुम, तो बल्ब का एक साइड से इधर से वायर लगा दोगे, एक साइड इधर से वायर लगा दोगे, क्लियर है ना। तुम्हें जो दिखाई देता है ये बाहर दिखाई देता है, अंदर क्या क्या रहता है, तो इतना सारा चीजें अंदर रहता है, ये सब कुछ जो है अंदर रहता है, ये सब कुछ नहीं, रॉड थोड़ा सा बाहर रहता है, रॉड हल्का सा बाहर रहता है, ये पैकेज के अंदर पैक्ड है पूरा, ये सब तुम्हें दिखाई नहीं देता है। तो ये जितना पार्ट है ये सॉल्ट ब्रिज है, जिसके अंदर KCL रख सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये जितना पार्ट है, ये जिंक का रॉड हो गया और ये कॉपर का रॉड हो गया, और यहाँ पर ये Zn plus two इस solution के अंदर है, और इसके अंदर क्या है, कॉपर प्लस टू है। ये एक बैटरी है बच्चों, ऐसा देखो यहाँ पर solution इसके अंदर ये सब चीजें होंगी, एक side Zn plus two, एक साइड कॉपर प्लस टू होगा, ठीक है ना। चलो तो लिखोगे अभी हेडिंग डालोगे construction of cell, construction, construction मतलब बनाते कैसे हैं सेल को, कंस्ट्रक्शन ये कैसे बना हुआ है, ठीक है, and working, construction and working. तो देखो सेल के दो पार्ट होते हैं मेनली, एक इंटरनल पार्ट होता है और दूसरा एक्सटर्नल पार्ट होता है। तो ये हो गया तुम्हारा इंटरनल, इसको बोलते हैं इंटरनल सर्किट, और इसको ये जो वायर है ना इसको बोलते हैं एक्सटर्नल सर्किट, एक्सटर्नल सर्किट। कोई दिक्कत? चलो अब तुम्हें बताना है कि इंटरनल सर्किट और एक्सटर्नल सर्किट में क्या-क्या घटना घट रहा है बच्चों।
यहां पर कॉपर प्लस टू और यहां पर जिंक प्लस टू। ठीक है, अब तुम्हें इंटरनल और एक्सटर्नल सर्किट में जो घटनाएं घट रही हैं उनके बारे में चर्चा करना है हमसे। तो लिखते चलो एक एक करके। देखो पहले एक्सटर्नल सर्किट के बारे में बात किया जाए तो देखो ये एनोड है ना, यहां से इलेक्ट्रॉन चल रहा है, किधर जा रहा है? कैथोड की तरफ। लिखो in external circuit, external circuit, circuit किसको बोलते हैं? सर्किट बोलते हैं ऐसा कोई भी पोर्शन जिसमें करंट चल रहा होता है। तो यहां पर करंट चल रहा है इसलिए वो सर्किट है। क्या अंदर में करंट चल रहा है क्या इंटरनल पार्ट में? बताओ तो, बताओ, सोचो। अच्छा उस पर आएंगे बाद में भी। चलो पहले एक्सटर्नल सर्किट के बारे में बात किया जाए। एक्सटर्नल सर्किट में लिखोगे electron flows from anode to cathode. यह है तुम्हारा कैथोड और यह है तुम्हारा anode. Electron flows from anode to cathode, electron flows from anode to cathode. तो करंट का डायरेक्शन क्या होगा बताओ? तो ब्रैकेट में लिखोगे and hence current flows from cathode to anode. Current का डायरेक्शन हम लोग मानते हैं इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन के उल्टा है, अपोजिट है। Hence current flows from cathode to anode, current flows from cathode to anode. Electron anode से कैथोड पे जा रहा है और करंट कैथोड से एनोड पे आ रहा है। एक्सटर्नल सर्किट में इतना ही हमारे लिए काम का है और कोई बात काम का नहीं है, क्योंकि हमें तो बैटरी बनाना है एज ए केमिकल इंजीनियर, या फिर केमिस्ट्री पढ़ रहे हो तो तुम्हारा काम होगा बैटरी बनाना, फिजिक्स वाले का काम होगा इधर से वायर लगा के बल्ब जला देना, ठीक है ना। तो अभी हम तुम्हें केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं सिर्फ। अब बातें हैं इंटरनल सर्किट के बारे में और यहां पर हमें डिटेल में बात करना है। इंटरनल सर्किट, इंटरनल सर्किट में क्या-क्या चल रहा है बच्चों? इंटरनल देखना ध्यान से, इंटरनल है, हमने शॉर्ट में लिख दिया इंट। इंटरनल सर्किट में क्या-क्या चल रहा है, तो इंटरनल जो सर्किट है देखो बच्चों, यहां पर हमने बताया था तुम्हें कि इलेक्ट्रॉन इस सेक्शन से गायब हो जाता है धीरे धीरे एनोड वाले सेक्शन से। तो क्या होता है, Cl minus इधर चलता है ताकि न्यूट्रलाइज कर सके, और K plus इधर चलता है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहां से यहां बहुत सारा पहुंच रहा है, तो ये कंपार्टमेंट धीरे धीरे नेगेटिवली चार्ज हो जाता है, K plus पहुंच करके उसको न्यूट्रलाइज करता है। अगर K plus Cl minus न चले तो क्या होगा?
तो यही होगा कि मान लो यहाँ पर कुछ कनेक्शन नहीं है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जैसे ही थोड़ी देर के बाद इस कंपार्टमेंट में आके भर जाएगा, इस कंपार्टमेंट में इलेक्ट्रॉन इतना ज्यादा हो जाएगा कि फर्दर एक नए इलेक्ट्रॉन का यहाँ से यहाँ आना मुश्किल हो जाएगा, यहाँ पर जनसंख्या बढ़ जाएगा। तो ये लोग एक नियम पास कर देंगे भाई इस देश से इस देश में कोई नागरिक नहीं आ सकता है, इलेक्ट्रॉन नाम का नागरिक। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। In internal circuit negative charge flows, negative charge flows, flows, negative charge flows from, from cathode to anode, from cathode to anode. Negative charge flows from cathode to anode, cathode से एनोड की तरफ जाता है via salt bridge, via salt bridge, and hence current flows from anode to cathode, current flows from anode to cathode, current flows from anode to cathode. तीसरा इंटरनल सर्किट का ही पार्ट है, टू का टू डैश लिख सकते हो, ये दूसरे का एक पार्ट है सॉल्ट ब्रिज। सॉल्ट ब्रिज क्या करता है? तो देखो सॉल्ट ब्रिज क्या करता है, दोनों कंपार्टमेंट जो है एनोड कैथोड, इसके ओवरऑल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करता है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो ये नेगेटिव चार्ज सप्लाई कर देता है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पहुँच रहा है इधर ये पॉजिटिव सप्लाई कर देता है। लिखो maintains overall neutrality of the cell while working, maintains overall neutrality of the cell while working. जब ये वर्क, जब सेल वर्क कर रहा होता है तो सेल के ओवरऑल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करता है, maintains overall neutrality of the cell, overall neutrality of the cell. लिख लिए, उसके नीचे लिखोगे सॉल्ट ब्रिज में एक और पॉइंट नीचे, it is made up of, it is made up of, made up of An electrolyte mixed with agar agar powder, an electrolyte mixed with agar agar powder in aqueous solution, an electrolyte mixed with agar agar powder. Agar agar नाम का एक पाउडर होता है जिसमें NaCl या KCl ऐसा कुछ मिला देते हैं, एक इलेक्ट्रोलाइट ये अगर अगर पाउडर में एक साथ उसको पानी में डाल देते हैं, एक्वस solution बना देते हैं, and is dried, and is dried to form paste. वो वाला पेस्ट नहीं जिससे तुम टीथ या ब्रश कर सकते हो, टीथ क्लीन कर सकते हो, नहीं, पेस्ट मतलब पेस्ट जैसा कंपाउंड बन जाता है, टू फॉर्म पेस्ट। पेस्ट का क्या काम है? तो पेस्ट अगर नहीं रहेगा, अगर एक्वस देखो सॉलिड NaCl ले लिए तो इधर जैसे मान लो सॉलिड इस, इस डब्बे के अंदर तुम सॉलिड रख दिए तो वो, वो गिरेगा ही नहीं, वो ना इधर जाएगा Cl minus ना इधर जाएगा K plus, क्योंकि सॉलिड स्टेट में K plus Cl minus एक दूसरे से जुड़ा रहता है। एक्वस solution में ये फ्री फ्लो कर जाएगा, एकाएक कुछ NaCl इधर गिर जाएगा या KCl इधर जाएगा गिर जाएगा, कुछ इधर गिर जाएगा। लेकिन पेस्ट फॉर्म में जिसका जरूरत होगा जिधर वो उधर चला जाएगा। इधर से इलेक्ट्रॉन कम हो रहा है तो Cl minus इधर चला जाएगा, इधर इलेक्ट्रॉन पहुँच रहा है तो K plus इधर चला जाएगा। ठीक है ना? लिखो the net like structure, net like structure at molecular level, the net like structure at molecular level, जो पेस्ट बनता है ना उसका अगर मॉलिक्यूल के लेवल पर देखोगे तो नेट जैसा स्ट्रक्चर होता है, पेस्ट के अंदर नेट जैसा, जाले जैसा स्ट्रक्चर होता है। The net like structure at molecular level restricts the movement of ion, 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 restricts the movement of ion. ठीक है, चलो एक और बात किया जाए तो आयन का मूवमेंट जो होता है सॉल्ट ब्रिज के थ्रू वो रेस्ट्रिक्टेड होता है। ठीक है, उसके नीचे लिखोगे आइडियली, आइडियली एक और पॉइंट लिखोगे, ideally in salt bridge, Ideally in salt bridge, salt bridge में आइडियली क्या होना चाहिए? तो देखो केटायन और एनायन दोनों का मोबिलिटी लगभग बराबर होना चाहिए। Mobility of cation should be equal to mobility of anion. Cation का मोबिलिटी एनायन के मोबिलिटी के बराबर होना चाहिए। मतलब क्या हुआ? मतलब हुआ कि मान लो जिस स्पीड से केटायन इधर की ओर जा सकता है उसी स्पीड से एनायन को भी इधर की ओर जाना चाहिए। अदरवाइज क्या होगा, मान लो कि केटायन इतना बड़ा हो गया कि ये जो नेट लाइक स्ट्रक्चर इसके अंदर बना है सॉल्ट ब्रिज के अंदर, ऐसा जैसे मान लो ये नेट लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है ना, इसके अंदर हालाँकि तुम्हें नेट दिखाई नहीं देगा पर मॉलिक्यूलर लेवल पे जगह है इसके अंदर। तो मान लो इधर से कुछ उधर जा रहा है, कुछ उधर से इधर आ रहा है। तो मान लो एक छोटा पार्टिकल जो इधर से क्रॉस कर जा रहा है, लेकिन अगर एक बड़ा पार्टिकल उधर से आना चाहे तो नहीं भी आ सकता है। तो होता क्या है कि इस दोनों का मोबिलिटी रहना चाहिए बराबर, ताकि जितना सी एल माइनस इधर सप्लाई हो पा रहा है उतना ही के प्लस इधर भी सप्लाई हो जाए। समझ गए ना? तो मोबिलिटी बराबर होना चाहिए। मोबिलिटी बराबर कैसे होगा? तो उसके लिए साइज लगभग बराबर होना चाहिए। Size of cation should almost be equal to size of, size of anion, ये ऑलमोस्ट बराबर होना चाहिए। कोई दिक्कत? केटायन का साइज एनायन के साइज के बराबर होना चाहिए। और क्या होना चाहिए? देखो जो करंट चल रहा है इंटरनल सर्किट में सॉल्ट ब्रिज के थ्रू, करंट चलने का मतलब चार्ज का चलना, तो दो चार्ज चल रहा है, एक नेगेटिव चार्ज और एक पॉजिटिव चार्ज। दोनों के द्वारा जो करंट में कंट्रीब्यूशन है वो बराबर रहना चाहिए आइडियली। यानी कि पॉजिटिव चार्ज के चलने के चलते जितना करंट इस सर्किट में है उतना ही करंट जनरेट होना चाहिए नेगेटिव चार्ज के चलने के चलते भी, दोनों बराबर रहना चाहिए, तब आइडियल केस है। देख लो, current, fraction of current, fraction of current carried by, carried by cation is almost equal to fraction of current, fraction of current carried by anion. Anion और कैटायन के द्वारा जो करंट का फ्रैक्शन है, जो करंट कैरी किया जा रहा है, जो करंट चलाया जा रहा है, वो लगभग बराबर होना चाहिए बच्चों, ठीक है। अच्छा, इसी सबको मिला जुला के एक नया बात बोल देते हैं, वो क्या बात है वो हम इधर लिखते हैं, तुम इसको नोट डाउन कर लो इतना।
लिख बोलते हैं उसको transport number of cation is almost equal to transport number of anion. ठीक है ना, ये आइडियल ऐसा केस रहना चाहिए। ये चार चीजें, इन्हीं ची-, तीनों का समरी ये है, transport number of cation. Transport number word सुन के तुम्हें कंफ्यूज नहीं होना है। अगर इन तीनों के जगह पर एक ही बात बोलना हो, कोई एक बात, तो बोल दोगे ट्रांसपोर्ट नंबर। ट्रांसपोर्ट नंबर का बेसिक मतलब है कि जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है चार्ज का, तो ये बराबर होना चाहिए, लेकिन ऐसा बराबर होता नहीं है बच्चों। होना चाहिए और हो, हो जाए, इसमें अंतर है, बराबर नहीं होता है। क्यों बराबर नहीं होता है? क्योंकि एनायन केटायन सेम साइज के जल्दी मिलते हैं ही नहीं। क्लियर है? तो एक बार क्वेश्चन आया हुआ है जेईई मेंस में कि के एन ओ थ्री, पहले इसको नोट डाउन कर लो, फिर जेईई मेंस के क्वेश्चन के बारे में एक छोटा सा चर्चा करेंगे हम लोग। क्वेश्चन एसेंशियली पड़ता है, मैं पूरा डिटेल में नहीं बता रहा हूं। एसेंशियली जो मेन फीचर है क्वेश्चन का वो ये है, in salt bridge K N O three is used, fraction of charge, fraction of charge carried, fraction of charge नहीं sorry current, fraction of current carried by cation and anion are, मान लो तुम्हारे पास ऑप्शन है इक्वल, अनइक्वल, कैनॉट से, और डी है नन ऑफ these. ठीक है, तो क्या टिक करोगे? के एन ओ थ्री, तुम देखो के प्लस और एन ओ थ्री माइनस का साइज क्या तुम्हें लग रहा है बराबर साइज होगा? अरे एन ओ थ्री माइनस काफी बड़ा एनायन है, के प्लस काफी छोटा है, तो दोनों के द्वारा जो फ्रैक्शन ऑफ करंट कैरी किया जाएगा वो अनइक्वल होगा।
ठीक है बच्चों, तो बच्चों देखो अब हम लोग सीख गए हैं कि सॉल्ट ब्रिज का क्या रोल है, सॉल्ट ब्रिज कैसे बनता है, एक बैटरी कैसे बनाते हैं। अब इस बैटरी का यूज किया जाए, भाई बना तो लिए, यूज तो करोगे ना। तो बैटरी का जब हमें यूज करना होता है तो उससे पहले हमें जानना पड़ता है कि बैटरी कितने वोल्ट का है। जैसे देखो ये वाला बैटरी है ना, ये बैटरी कितने वोल्ट का है, देखो इधर कहीं लिखा होगा। तो ये जो बैटरी है बच्चों, ये 12 वोल्ट का बैटरी है, इधर लिखा है, तुम्हें दिखाई नहीं देगा, ये 12 वोल्ट का बैटरी है। तो 12 वोल्ट का बैटरी का मतलब क्या हुआ, ये हम तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, जानना क्यों जरूरी है 12 वोल्ट? क्योंकि भाई हर एक जो डिवाइस होता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, उसमें स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट होता है कि कौन सा डिवाइस को चलने के लिए कितना वोल्टेज चाहिए। क्लियर है ना? तो 12 वोल्ट अगर इस बैटरी का वोल्टेज है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ ये जो दो टर्मिनल है, इसके पोटेंशियल, इस टर्मिनल पे अलग पोटेंशियल होगा, इस पे अलग पोटेंशियल होगा, तो इनके पोटेंशियल का डिफरेंस है 12 वोल्ट। समझ गए ना? 12 वोल्ट का मतलब क्या हुआ? इनके पोटेंशियल का डिफरेंस है। क्योंकि यहाँ से जब आप वायर कनेक्ट करोगे यहाँ तक, तो जो करंट चलेगा वो इसी बात पर निर्भर करेगा कि पोटेंशियल का डिफरेंस कितना है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो 50 वोल्ट यहाँ पर भी है और 50 वोल्ट यहाँ पर भी है, पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है ना, करंट तुम चलाओगे फ्लो नहीं करेगा, तुम वायर कनेक्ट करोगे करंट फ्लो नहीं करेगा। तुम सोचो वोल्टेज बहुत ज्यादा है, दोनों इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, 50 वोल्ट 50 वोल्ट, कोई काम का नहीं है। उसके अपोजिट तुम ले लो, अरे यहाँ पर 5 वोल्ट हो, यहाँ पर 0 वोल्ट हो जाए, करंट चलेगा क्योंकि वोल्टेज का डिफरेंस है। तो बैटरी में जो वोल्टेज लिखा होता है वो बताता है इस दोनों इलेक्ट्रोड के पोटेंशियल का डिफरेंस। और मान लो कोई बैटरी तुम्हारे पास है जिसमें लिखा हुआ नहीं है कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, तो क्या करोगे तुम? निकाल सकते हो कौन सा लॉ यूज करके, ओम्स लॉ। ये लिखोगे नहीं बच्चों नोट्स में, ये हम ऐसे ऐसे ही बता रहे हैं। ओम्स लॉ अगर यूज करोगे तो होता है V is equal to I R. एक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस मतलब एक वायर ले सकते हो, उस वायर का रेजिस्टेंस अगर तुम्हें पता हो तो, नहीं तो मार्केट में स्टैंडर्ड रजिस्टर्स मिलते हैं। रजिस्टर्स मतलब एक स्टैंडर्ड वायर मिलते हैं जिसका रेजिस्टेंस पता होता है, लिखा होता है। वो रजिस्टर ले लो या रेजिस्टेंस वाला वायर ले लो, उस वायर को कनेक्ट कर दो। एक डिवाइस होता है एमीटर, उससे करंट मेजर कर लो, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, वोल्टेज डिफरेंस निकल जाएगा। कोई दिक्कत? तो वोल्टेज डिफरेंस निकालना बहुत ही आसान है।
कोई दिक्कत? लेकिन कोई बैटरी जब हम बनाते हैं, जैसे यही बैटरी है, एक बार बैटरी बन गया तो वोल्टेज डिफरेंस निकालना बहुत आसान है। लेकिन अगर कोई तुमसे पूछे कि किसी एक टर्मिनल का वोल्टेज बताओ, कैसे बताओगे? बता पाओगे? किसी एक टर्मिनल का वोल्टेज नहीं बता पाओगे। ओम्स लॉ यूज करने के लिए तुम्हें यहां से यहां इस टर्मिनल तक वायर कनेक्ट करना पड़ेगा, करंट चलेगा, उस वायर का रेजिस्टेंस होगा, करंट से मल्टीप्लाई करोगे तब वोल्टेज मिलेगा। किसी एक टर्मिनल का वोल्टेज निकालना बहुत मुश्किल है, निकाला तो हमेशा जाता है वोल्टेज डिफरेंस, लेकिन वोल्टेज डिफरेंस कब निकाला जाता है? जब बैटरी बन जाता है, बैटरी बनके तैयार हो जाता है। अब तुम सोचो कि तुम 6 वोल्ट का बैटरी बनाना चाहते थे, बैटरी बन के तैयार हो गया, वोल्टेज मेजर किया तो 3 ही वोल्ट आया, कोई काम का है? तो दरअसल क्या है कि मेजर करना आसान है वोल्टेज का डिफरेंस, लेकिन वो मेजर होता है बैटरी बनने के बाद। कोई दिक्कत? बैटरी बनने से पहले हमको पता करना है कि अगर ये वाला एक इलेक्ट्रोड लिए, एक जिंक का इलेक्ट्रोड लिए, एक सिल्वर का इलेक्ट्रोड लिए, तो कितना पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा हमें, ये हमें पहले जानना पड़ता है। और ये कैसे जानोगे पहले? तो ये जानने के लिए आपको अलग-अलग इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल डिफरेंस जानना पड़ेगा, चाहे जैसे आप जानो, ये आपकी मजबूरी होगी। तभी हम लोग देखेंगे वही कि अलग-अलग इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल डिफरेंस कैसे जाने, ताकि हम लोग जो भी इलेक्ट्रोड ले रहे हैं, मान लो सिल्वर इलेक्ट्रोड ले लिए, जिंक इलेक्ट्रोड ले लिए, तो उनका अगर अलग-अलग पोटेंशियल मालूम होगा, मान लिया कि हमें पता है कि इस पर 10 वोल्ट डेवलप होगा, इस पर 15 वोल्ट डेवलप होगा, तो हमें पता चल जाएगा कि डिफरेंस कितना है, 5 वोल्ट का डिफरेंस मिलेगा, ये बैटरी बनेगा 5 वोल्ट का। या फिर हमें पता है कि ये 0 वोल्ट का है, ये 20 वोल्ट यहां पे डेवलप होगा, तो हमें पता चल जाएगा डिफरेंस कितना है, 20 वोल्ट का बैटरी बन जाएगा ये। समझ गए बच्चों? तो मेजर करना आसान है पोटेंशियल डिफरेंस, लेकिन हमें जरूरत होती है किसी इंडिविजुअल इलेक्ट्रोड के पोटेंशियल को जानने का, ताकि बैटरी बनाने से पहले हम प्रिडिक्ट कर सकें कि बैटरी कितने वोल्ट का बनेगा। तो बच्चों यहां पर नोट करके एक बात लिख लोगे पहले, it is easy to calculate potential, it is easy to calculate potential of a cell. Cell मतलब कंप्लीट सेल, कंप्लीट सेल का पोटेंशियल मतलब potential difference of, potential difference of, difference of Potential difference of the two half cell. दो हाफ सेल का जो दो हाफ सेल है एनोड और कैथोड, उनका पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब हुआ पोटेंशियल ऑफ सेल, सेल मतलब full cell. It is easy to calculate potential of cell, that is potential difference of two half cell, but we require to calculate potential of, potential of individual, individual half cell. जो इंडिविजुअल हाफ सेल है उसका पोटेंशियल हमें रिक्वायर्ड होता है कैलकुलेट करना हाफ सेल। कोई दिक्कत? चलो तो अगले क्लास में जब हम लोग स्टार्ट करेंगे पढ़ाई तो यहीं से स्टार्ट करेंगे कि किसी हाफ सेल का, किसी एक सेल का पोटेंशियल कैसे मेजर करेंगे। तब तक आपको सोचना है, आपको सोचना है कैसे अगर एक ही हमारे पास हो तो क्या उसका पोटेंशियल निकालने का कोई तरीका भी है या फिर नहीं है, या अगर है तरीका तो क्या तरीका है। ठीक है, उससे पहले क्लास एंड करने से पहले एक बात और लिख लो, electrochemical cell, electrochemical cell is also called, also called voltaic cell और गैल्वेनिक सेल। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का ही नाम है वोल्टेइक सेल और गैल्वेनिक सेल। जो तुमने डैनियल सेल सुना है वो एक स्पेशल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का नाम है जिसमें जिंक का एनोड और कॉपर का कैथोड रहता है। ठीक है, अदरवाइज जनरल नाम है वोल्टेइक और गैल्वेनिक सेल। ठीक है बच्चों, थैंक यू वेरी मच। अगले क्लास में हमें बात करना है किस टॉपिक पर, किसी इंडिविजुअल सेल का पोटेंशियल कैसे कैलकुलेट किया जाएगा।